हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ और मस्त होंगे। गर्मियाँ तो आ गई है और गर्मियों के मौसम में सब गर्मियों से बचने के लिए कई तरीके को उपाय सोचते हैं और गर्मियाँ जब भी आती है तो हम सबको एकदम झुलसा देती है। उससे बचने के लिए एक घरेलू नुस्खा जो सरल नेचुरल तरीके से आप घर पे एक ड्रिंक बना सकते हैं दोस्तों, जो पीने में सेहत के लिए फ़ायदेमंद होता है। किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो आप लोग दोनों बैठ के?
आज जो सत्तू बनाते हो उस ड्रिंक का इंतजार कर रहे हैं।
अच्छा, जो मैं सत्तू का ड्रिंक बनाती हूँ उसका इंतज़ार कर रहे हो?
हाँ हाँ।
ओ, तभी तो मैं सोची कि इतना शांति से कैसे बैठे हो, थोड़ा भी शरारत नहीं कर रहे हो।
मम्मा जल्दी बनाओ ना।
बना रही हूँ बेटा।
मम्मा मेरे लिए भी सत्तू, पर मीठा नहीं तो क्या?
तीखा और चटपटा।
हाँ, और मुझे मीठा वाला, मुझे तीखा और चटपटा, मुझे शुगर वाला।
ओके ओके, दोनों के लिए बनाती हूँ। ठीक है, ओके। गर्मियों से बचने के लिए काफ़ी उपाय है जो नेचुरल तरीके से आप उसको घर पे बना सकते हैं। यह एक सुपरफास्ट जिनका नाम सत्तू है। यह एक बेसिकली आटा है और जो रोस्टेड चने का बनता है। यहाँ पे हमने ये सामग्री ले ली हूँ सत्तू बनाने के लिए। ये हमारा काला चना है, आप इसको देख सकते हैं। मार्केट में कई प्रकार के होते हैं, छोटे बड़े, आपको जो पसंद हो अपने अनुसार ले लीजिए। ये हमने मैक्सिमम 200 ग्राम चना ले हूँ। जब मैं इसको रोस्ट करूँगी तब वो इस तरह का दिखता है। ये रोस्ट करने के बाद छिलके सहित हमने ये ले लिए हैं, आप इसको देख सकते हैं। आप इसको नमकीन की तरह कैसे भी आप इसको खा सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो आप उस अनुसार से इसको खा सकते हैं। रोस्ट करोगे ऐसा दिखेगा। जब इसका हम पीस के पाउडर बनाएंगे तो वो इस तरीके दिखेगा दोस्तों। ये देखिए, हमने इसका पीस का पाउडर बना लिए हूँ और इसी का हम ड्रिंक बनाएंगे जो सत्तू का ड्रिंक बोलते हैं और सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और गर्मियों से बचने के लिए एकदम आसान और नेचुरल तरीका है दोस्तों। और यहाँ पे हमने स्वाद के अनुसार ये काला नमक ले ली हूँ और यहाँ पे थोड़ा सा शुगर है क्योंकि मेरा बेटा एक को खट्टा मीठा चाहिए और एक को मीठा चाहिए और एक को तीखा चटपटा, तो मैं दोनों के हिसाब से बना रही हूँ। जैसा कि आप लोगों ने देखा है कि वो दोनों कितने बेसब्री से बैठ के इंतज़ार कर रहे हैं कि मम्मा सत्तू का ड्रिंक बनाएगी तो हमें पिलाएगी। और यहाँ पे ड्रिंक बनाने के लिए हमने ये पुदीने के पत्ते ले लिए हैं, मार्केट में आपको आसानी से मिल सकता है दोस्तों। और यहाँ पे नींबू है, तीन पीसेस में मैंने कट कर ली हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं दोस्तों। अब मैं थोड़ा सा इसको साइड में रख देती हूँ। ये हमने ग्लास ले लिया हूँ। अब इसमें मैं डाल देती हूँ सबसे पहले ये तोड़कर, मैं इसको चाकू से कट नहीं करूँगी, हाथों से ही टुकड़ों में तोड़कर इस तरह इसमें डाल दूँगी। और यहाँ पे दो चम्मच ये पाउडर डाल देती हूँ।
और साथ में स्वाद अनुसार नमक भी डाल दूँगी। काला नमक ली हूँ, आपको अगर काला नमक नहीं पसंद है तो इसको स्किप करके वाइट वाला नमक आप ले सकते हैं अपने अनुसार। अब मैं इसको इस तरह से मिक्स कर देती हूँ। और इसमें पुदीने का पत्ती डालने से दोस्तों इसका फ्लेवर एकदम बहुत अच्छा और टेस्टी भी लगता है। यहाँ पे हमने ठंडा पानी ले ली हूँ और इस तरह मैं इसको मिक्स कर दी हूँ। एकदम आसानी से और परफेक्ट तरीके से बन जाता है और इसमें बनाना कोई झंझट का काम नहीं है। दो से तीन मिनट में आप सत्तू का ड्रिंक बना सकते हो। और इसमें मैंने आधा नींबू निचोड़ देती हूँ और इसका टेस्ट और अच्छा आएगा, थोड़ा सा खट्टा चटपटा और टेस्टी लगेगा पीने में। ये हमारा नमकीन वाला ड्रिंक बन के तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं इसको एकदम अच्छे से। ये इतना टेस्टी है दोस्तों, इसे पियोगे एक बार तो दोबारा ज़रूर बना के पियोगे। ये देखिए मेरा ड्रिंक बन के तैयार हो गया है दोस्तों, एकदम परफेक्ट, एकदम नेचुरल तरीके से है। और एक बेटे को मेरे तीखा पसंद है, इसके लिए मैंने उसको नमकीन जूस बनाया हूँ। और मेरे दूसरे बेटे को मीठा पसंद है, इसलिए अब मैं दूसरा ड्रिंक बनाती हूँ इसी तरीके से, जो थोड़ा सा मीठा रहेगा। तो चलिए वो भी मैं बना लेती हूँ साथ में। ये उसका फेवरेट कप है और इसलिए बोला कि मम्मा मेरा ड्रिंक मेरे कप में बनाओ, तो मैंने उसके फेवरेट कलर का उसका कप ली हूँ, उसके कप में ही बना रही हूँ। यहाँ पे मैं दो चम्मच ये सत्तू डाल देती हूँ और ठंडा पानी भी। अब मैं दो चम्मच इसमें शुगर डाल देती हूँ। डालने के बाद इसको अच्छे से मिला दूँगी, क्योंकि उसको मीठा पसंद है दोस्तों, इसलिए उसको मीठा बना रही हूँ। अब इसमें मैं इस तरह से पुदीने के पत्ती को ऐसे टुकड़ों में करके वो भी डाल के इसमें मिला देती हूँ। ये देखिए ये भी मेरा ड्रिंक बन के तैयार हो गया है। और साथ में मैं यहाँ पे नींबू निचोड़ देती हूँ ताकि खट्टा मीठा लगे और चटपटा भी रहे। इस तरीके से हमारा मीठा भी ड्रिंक बन के तैयार हो गया है। ये मेरे दोनों ड्रिंक बन के तैयार हो गई है।
एक खट्टा और एक मीठा दोस्तों। तो ये आप देख सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो आप अपने अनुसार इसको बना सकते हैं। तो मेरा वीडियो आप सबको कैसे लगा, I hope आप सबको बहुत पसंद आया होगा। प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा मेरी रेसिपी आप सबको कैसी लगी। और आप सबका कमेंट पढ़ के मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप सब कमेंट और लाइक करते हो। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों, बाय बाय।